हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। अरे यार, शेयर एंड सब्सक्राइब करो यार। और मैं नहीं बोलती तो नहीं करते हो, मतलब कर लिया करो खुद से ही यार, समझा करो। और चलिए बताते हैं कि क्या हुआ। और वैसे उससे पहले कैसे हैं आप सब? उम्मीद है अच्छे होंगे। और आपके यहाँ बारिश या धूप हो रही है तो ये भी बता सकते हो कमेंट बॉक्स में। थोड़ा सा अब इस स्टार्टिंग पॉइंट को थोड़ा सा अलग बनाने की कोशिश, और थोड़ा सा अलग हो गया है यार, अभी क्या ही मैं बोलूँ, समझ ही नहीं आता। तो चलिए, स्वागत है आप सबका और आप सुन रहे हैं क्या ये मोहब्बत है क्वेश्चन मार्क। अभी आपको एकदम फ्रेश फ्रेश सा ट्विस्ट मिलेगा। तो चलिए बताते हैं कि प्रीवियस पार्ट में क्या हुआ था। प्रीवियस पार्ट क्या ही बताऊँ यार, प्रीवियस पार्ट प्रीवियस में जाके सुन लेना। चलो तो सीधे सीधे डायरेक्ट मुद्दे पे आते हैं। इधर जो होते हैं ये सारे लोग अपने अपने घर पे निकलते हैं और घर पे निकलने के बाद पहुंचते हैं जब वो खाना वाना खाते हैं। एक तरह से प्रीवियस पार्ट ही बता रही हूँ। खाना वाना खाते हैं और उनको सीढ़ियों पे जो मिलता है इंसान उसके आगे जो उनको सीढ़ियों पे मिलता है वो होता है और कोई नहीं, उनका भाई आशीष होता है। किया को सॉरी अवेंशी को उनका भाई आशीष मिलता है। और क्या वो तब तक आशीष को देखती रहना तो कहती कि भैया आप अभी तक सोए नहीं? तो कहते हैं कि नहीं अभी तक सोया नहीं, मुझे नींद नहीं आ रही थी। तो कहते हैं आप बाहर क्या कर रहे हैं? तो कहते कुछ नहीं, तुम लोगों ने खाना खा लिया? तो कहते हैं इधर रहना जवाब नहीं देती हैं और वहाँ से चली जाती हैं। और Raina फिर बात करती हैं उनसे, वो ठीक है ना, क्या हुआ, सब मतलब सब चीज़ें पूछती हैं। पूछने के बाद जब उनको ध्यान आता है कि ठीक है भैया मैं अभी चलती हूँ, आप अपना ध्यान रखें। और इधर बात उत करने के बाद ये लोग निकल जाते हैं अपने रूम की तरफ। रूम की तरफ निकलने के बाद इधर तब तक रूम में जब तक वो जाती है देखती है कि उसके रूम में निशा होती है अवेंशी के साथ, और वो भी बड़े ऑकवर्ड सिचुएशन में, बहुत ही ज़्यादा ऑकवर्ड सिचुएशन में होती है। तो कहते हैं कि तुम यहाँ क्या कर रही हो, कुछ काम था अव्यांशी से? तो कहती है कि नहीं, क्या तुम्हें ही काम हो सकता है? तो कहती है कि तुम भूलो मत कि ये इंसान मेरा पति है और मैं अपने पति के साथ कुछ भी करूँ, तुम्हें क्या? ऐसे अव्यांशी Raina जो होती है वो आंसर करती है निशा को। निशा जो होती है थोड़ा सा तिलमिला उठती है ऐसे आंसर सुन के। फिर उसके बाद कहती है कि हाँ हाँ जिसका तुम कोई ध्यान नहीं रखती ना, तुम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ निभाती हो, सब कुछ निभाती हो, मगर जब ध्यान रखने की बारी आए तो तुम वो तो निभाती ही नहीं है। तो कहती है कि what you mean. और अव्यांशी चुपचाप अब खड़ी होती है, क्या ही बोले दोनों के बीच, क्योंकि अगर वो बोलेगी तो Raina गुस्सा होगी, तो वो चुपचाप खड़ी होकर सुन रही होती हैं उन दोनों की बातें। और एक तरफ से उसका दिमाग ख़राब भी हो रहा होता है और उन दोनों की बातों पे हंसी भी आ रही होती है उसको। तो इधर Raina कहती कि क्या खुद चुपचाप सुन रहे हो, हाँ कुछ बोलना नहीं है इनको? तो कहती है कि मैं क्या बोलूँ, ये तुम दोनों का मामला है भाई, तुम दोनों सुलझाओ, मेरा इसमें कोई रोल नहीं है, तो आप ऐसे कैसे बोल सकते हो? तो कहती हैं कि क्यों नहीं बोल सकती, तुम्हें क्या लगता है कि मुझे नहीं बोलना चाहिए? ठीक है मैं नहीं बोलती, मैं तो इसीलिए मैं नहीं बोल रही थी कि तुम दोनों के चक्कर में मैं फंस जाऊंगी। तो वो इधर से वहाँ से फ़ोन अपना उठाती हैं, वो बालकनी की तरफ चली जाती हैं और इन दोनों में बहस छिड़ी हुई होती है। फिर निशा थोड़ा सा टोन काटती हैं, जो हमारी Raina होती हैं उनको थोड़ा टोन काटते हुए बोलती हैं कि तुम्हें दुनिया की फ़िक्र है मगर तुम्हें जिससे प्यार है उसको छोड़ के। कहती हैं कि हाँ बहुत तुम देख ली हो ना, तुमने ही तो सारी चीज़ें देखी हैं हमारे बीच कि हमारे बीच में कैसा रिश्ता है, क्या रिश्ता है, तो तुम प्लीज़ ये मुझे ज्ञान ना दो तो ही बेहतर होगा, ठीक है? तुम्हारे ज्ञान से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जिसको पता होना चाहिए उसको पता है कि मैं कैसी हूँ, मेरा प्यार कैसा है और मैं उसके लिए क्या महसूस करती हूँ। कहते हैं हाँ वो दिख रहा है मुझे, और वहाँ से निशा जो होती है अपने बालों को उड़ाते हुए पीछे साइड करते हुए चली जाती है। ऐसे तेवर देख के हमारी जो Raina होती हैं उनके आँखों में तो थोड़ी बहुत आँसू आ ही चुके होते हैं, मगर दूसरी बात ये भी होता है कि वो बैठ के सोच रही होती हैं कि कहीं उनकी बातों में सच्चाई तो नहीं, मैं कुछ अपनी फैमिली में इतना ही ज़्यादा तो घुल मिल नहीं गई कि आ, मैंने अपने पति पे ही ध्यान ना दिया हो। तो ऐसा वो सोच रही होती हैं और वो सोचते सोचते अपने कमरे में चक्कर लगा रही होती हैं, क्योंकि बिना रिप्लाई किए अव्यांशी वहाँ से चली गई होती हैं। तो कहीं ना कहीं हमारे Raina के दिमाग में वो सारी चीज़ें चल रही होती हैं जो कहीं ना कहीं उसको परेशान भी कर रही होती हैं। परेशान है कुछ ज़्यादा ही हो उठी होती हैं और उनको रहा नहीं जाता, फिर वहाँ से वो निकलती हैं और वो पहुँचती हैं अभी के पास। अभी वहाँ पे बढ़िया सॉन्ग लगाए हुए सुनते हुए और अपने टाइम को एंजॉय करते हुए वो वहीं बैठ के तो गाना सुनते हुए जब देखती है अव्यांशी को तो कहती है कि आप यहाँ और आप इतने आराम से सॉन्ग सुन रहे हो, वहाँ पे निशा ने मुझे क्या क्या कहा आपने सुना? नहीं सुना। आप कैसे सुनोगे, आप तो यहाँ पे थे। जब जवाब देने की बारी आई आपने उसको जवाब तक नहीं दिया, क्यों? तो कहते कि तुम दोनों के बीच में मैं क्यों पड़ूँ, अपने झगड़े खुद से ही निपटा लो तो ज़्यादा बेहतर होगा Raina। तो कहती हैं कि अच्छा ठीक है, अगर मैंने उसको कुछ कह दिया ना तो अगर उसको कुछ बुरा लगा तो आप मेरे पास मत आना। तो कहती हैं कि नहीं बिल्कुल नहीं आऊँगी, मैं क्यों आऊँगी भाई, तुम दोनों लड़ रहे हो। तो कहती कि बट आप फिर भी आपने कुछ नहीं बोला क्यों? तो कहती हैं कि बोलने का कोई मतलब है नहीं, यदि कोई मतलब होता दोनों में से कोई एक समझता तो बहस ही नहीं होती।
तो कहती हैं कि क्या आपको क्या लगता है कि मैं उससे बहस करती हूँ? तो कहती हैं कि नहीं, तुम मुझसे बहस नहीं करती हो या वो तुमसे बहस करती है, ये फ़र्क नहीं पड़ता। फ़र्क इस बात से है कि तुम दोनों ही एक दूसरे पे चढ़ी रहती हो और मुझे नहीं समझ आता कि तुम दोनों क्यों। फिर यहाँ पे बैठे बैठे चाँद को देख रहे होते हैं और वो अपने एक ईयरफोन का जो हिस्सा होता है वो Raina के कानों में लगाती है और Raina के कानों में लगाने के बाद वो कहती है कि ये सुनो, दिमाग को ठंडा करो, और उसको सुनाती हैं और वो सुनती भी है। उसको काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा होता है गाना सुनते हुए, हल्की हल्की हवाएं और ऊपर से रात का टाइम, तो जैसी थोड़ी हल्की हल्की रोशनी आ रही होती है Raina के फेस पे, तो अव्यांशी जैसे देखती है उसके फेस पे वो ठहर सी जाती है। और वो अव्यांशी जो होता है वो Raina को मतलब बे मतलब होता है ना कि सब चीज़ों से बेखबर हो के, मतलब उसको किसी चीज़ से मतलब ही नहीं है क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, और उसको देखे जा रही होती है और वो उसको काफ़ी ज़्यादा खूबसूरत लग रही होती है। और उधर Raina जो होती है वो तो गाने में मस्त, जब उसका ध्यान आता है कि अव्यांशी उसको बड़े प्यार से देखे जा रही है तो देखती है कि उसको बहुत ध्यान से देख रही है, तो उनके आंखों के सामने चुटकी बजाती हैं और चुटकी बजाने के बाद कहती हैं कि सब ठीक है? तो कहती हैं कि हाँ सब ठीक है। तो <clears throat> कहती हैं कि तुम्हें पता है Raina, तुम ऐसे बेहद खूबसूरत लग रही हो। तो हमारी Raina थोड़ा सा शर्मा जाती हैं और शर्माने के बाद कहते हैं आप भी ना कुछ भी। तो कहते हैं नहीं सीरियसली तुम बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगती हो, तुम्हें पता है? कहती अच्छा ऐसा, सिर्फ आज ही लग रही हूँ, बाकी टाइम नहीं लगती? तो कहते कि नहीं नहीं बाकी टाइम भी लगती हो। वो तो कहते हैं कि मैं ऑल टाइम खूबसूरत लगती हूँ, नोटिस आपने आज किया है। तो कहती है हाँ तुम नोटिस ही कहाँ कराती हो। तो कहती हैं कि क्या मतलब है कि मैं नोटिस ही कहाँ कराती हूँ। कहती नथिंग। थोड़ा सा वो उनके करीब आती हैं, मतलब थोड़ा सा पास आती हैं और उनके हाथों को अपने हाथों में होल्ड करती हैं।
उनके हाथों को होल्ड करने के बाद वो उनके हाथों को काफ़ी सहलाते हुए उन हाथों पे वो किस करती हैं। तो किस करने के बाद हमारी जो Raina होती हैं, वो शर्मा जाती हैं। ऐसा लगता है कि नई नवेली दुल्हन हो, उनकी शादी को इतने वक्त हुआ ही ना हो। वो शर्मा जाती हैं और कहती हैं कि अभी हम बाहर बैठे हुए हैं, कोई आ जाएगा। तो कहती हैं कि कोई नहीं आएगा, सब सो रहे हैं। तो धीरे धीरे उनके हाथों पे किस करती हैं। किस करते हुए Raina को अपनी तरफ खींचती हैं और वो उनके फेस पे किस करती हैं, उनके माथे पे किस करती हैं, उनके आईज़ पे, फिर उनके चिक्स पे, फिर उनके लिप्स पे, फिर उनके नोज़ी पे, उनके नेक पे वो बेतहाशा किस किए जा रही होती हैं, ऐसे कि अब उन्होंने होश खो दिया हो। तो Raina उनको कहती हैं कि अभी आराम से प्लीज़ ना। तो कहती हैं कि हाँ बेबी बस दो मिनट ना। तो उनको वो गोद में उठाती हैं और यूँ आँखों से इतना प्यार दोनों के ही आँखों से टपक रहा होता है। वो यूँ कह ले कि Raina शर्मा के उनके बाहों में छुप गई होती हैं। और जैसे कि मैंने बताया है कि Raina की कद काठी काफ़ी लंबी और मजबूत है, सॉरी अव्यांशी की, और हमारी जो Raina है वो काफ़ी पतली दुबली सी और उनकी कद काठी छोटी है, तो इस वजह से उठाती है और उनको अपने कमरे में ले आती हैं। कमरे में लाने के बाद तो जो होता है कि Raina को बेड पे रखती हैं और वो दरवाजे की कुंडी लगाती हैं। लगाने के बाद वो जैसे टर्न होती हैं Raina की तरफ, वो इतनी बोल्डनेस आज तक नहीं देखी होती है।
अव्यांशी की, और वो कभी इस तरह से बिल्कुल नहीं। वो अपने टी शर्ट को जब डोर क्लोज की होती हैं तभी निकालते हुए आती हैं। और उन्होंने सिर्फ़ ऊपर एक नॉर्मल सा जो पट्टी हुआ हो, ली होती है और एक लोअर और उन्होंने जो टी शर्ट पहना होता है वो निकाल के फेंकते हुए आते हैं। और इतनी बोल्डनेस के साथ उनको ऐसे करते हुए Raina ने पहले कभी नहीं देखा होता है। जब Raina कहती है कि आज आपको हुआ क्या है तो कहती है कि कुछ नहीं, बस आपके प्यार का नशा हो गया। तो इतने लो वॉइस में बोलते हैं कि बस दोनों को ही सुनाई दे। और Raina जो होती हैं वो एक बार फिर से शर्मा जाती हैं और उनको हग कर लेती हैं। और फिर जो अव्यांशी होती हैं वो Raina के थोड़ा सा करीब और थोड़ा करीब लेटती हैं और कहती हैं कि Raina ऐसे क्यों शर्मा रही है जैसे पहली बार। तो कहते हैं कि हमारे बीच में, हमारे दरमियान आपको याद है ना कैसे हुआ था, वो तो हमें याद भी नहीं है कि क्या क्या हुआ। तो कहती हैं कि अच्छा नहीं याद है तो चलो एक नई यादें बनाते हैं। तो फिर से एक बार वो बहुत ज़्यादा शर्मा रही होती है Raina को, और Raina जो होती हैं शर्माते हुए वो दूसरे साइड मुंह करके लेट जाती हैं, तो उनका बैक साइड उनको दिख रहा होता है। तो अव्यांशी उनके बैक साइड को किस करते हुए जो होता है वो नीचे की तरफ मतलब उनके बैक साइड जा रही होती हैं। बैक साइड किस करते हुए जैसे ही उनके बैक पे हाथ रखती हैं, Raina की जैसे सांसें ही अटक गई हों ऐसा उनको फील होता है। Raina <clears throat> काफ़ी ज़्यादा वो खुद को मतलब रोक नहीं पा रही होती है और रोकना भी चाह रही होती है, दोनों मिक्स सी फीलिंग होती है, ये कैसी फीलिंग है। तो फिर उनको वो जो वो कपड़े पहनी होती हैं वो रिमूव करती हैं। तो उनको रिमूव करने से पहले रोक देती हैं। तो कहती हैं कि पहले लाइट तो ऑफ़ कर लो आप। तो कहती हैं कि अच्छा लाइट ऑफ़ कर लो, ठीक है। वो तुरंत लाइट ऑफ़ करती हैं और वो उनके ऊपर का जो टी शर्ट होता है वो निकालती हैं। Raina ऊपर जो पहनी होती है वो अंडरगारमेंट्स पहनी होती है और और कुछ नहीं होता। तो उसको ऐसे देख के है अव्यांशी का होश और खो रहा होता है। वो अव्यांशी को किस करती है उसके लिप्स पे और बेहद ज़्यादा लिप किस करते हुए उसको लिटाती है उसके साइड और फिर वो उसके ऊपर आती है और उसके अपने हाथों से ऐसे हाथ उसके बॉडी पे फैला रही होती है कि जैसे खुद के अंदर सारी चीज़ों को समेटना चाह रही हो। फिर इधर जो लड्डू और जो स्नेहा होते हैं, वो स्नेहा ने लड्डू को घर छोड़ दिया होता है, लड्डू अपने घर पहुंच चुकी होती है और दोनों एक दूसरे को कॉल करते हैं और थोड़ी देर उनकी बात होती है, फिर वो लोग डिनर करते हैं, फिर सो जाते हैं। फिर उसके बाद आते हैं Raina और अव्यांशी पे। तो ये दोनों काफ़ी ज़्यादा एक दूसरे में में मसरूफ़ हो चुके होते हैं, या यूँ कह ले कि अब प्यार के मौसम में भीग रहे होते हैं। तो Raina जो अव्यांशी जो होती हैं वो Raina को उनके फोरहेड पे, उनके चीक्स पे, उनके आईज पे, उनके लिप्स पे, उनके बैक पे, उनके पूरे होता है कि पूरी बॉडी को ही किस किए जा रही होती हैं। उनके नेक पे, उनके शोल्डर पे, उनको पूरी तरह से उनके नेक के नीचे, मतलब पूरी बॉडी को वो आज होश हवास में उन दोनों के बीच जो हो रहा होता है वो ऐसे बेकाबू हो के हो रहा होता है, या यूँ कह ले कि शायद अव्यांशी कुछ और सोच रही होती हैं या Raina. तो उन दोनों के बीच में जो ये खूबसूरत सा मोमेंट हो रहा होता है वो किसी अलग ही लेवल पे किस करते हुए, उसके बॉडी पे हाथों को फैलाते हुए वो थोड़ा सा नेक से नीचे किस करती है, फिर नेक लाइन पे किस करती है, फिर उससे नीचे आती है, फिर वो अपर पार्ट पे रुकती है, उसको थोड़ा सा होल्ड करती है, किस करती है, मतलब जी भर के प्यार करती है। फिर वो थोड़ा सा उससे नीचे आती है, उसके टमी को किस करती है बड़े प्यार से, उसके नेवल पे किस करती है, उसके नेवल को किस करते हुए। तो देखते हैं फ्रेंड्स आगे क्या होता है।